नमस्कार, StudyIQ IAS Hindi platform पर आपका स्वागत है। आज के टॉपिक में हम बातचीत करेंगे भारत अमेरिका military exercise के कॉन्टेक्स्ट में। देखिए, आपको पता होना चाहिए कि हाल के समय में एक तनातनी वाली स्थिति जो उभरी है चीन और अमेरिका के बीच में, इस बीच इस घटनाक्रम के बीच में एक जो नई खबर आ रही है वो ये है कि भारत और अमेरिका उत्तराखंड के औली में, है ना, उत्तराखंड के औली एक जगह है जो कि ऊंचाई पर स्थित है, वो जो स्थान है उसके बारे में हम लोग आगे बात भी करेंगे कि आखिर इसकी विशेषता यहाँ पर किस तरीके से महत्वपूर्ण हो जाती है। तो उस औली नामक स्थान पर भारत और अमेरिका military exercise करने वाले हैं। कब? तो अक्टूबर माह में 14 से 31 अक्टूबर के बीच लगभग दो सप्ताह का ये military exercise होने वाला है और इस लिहाज से यह खबर अपने आप में महत्वपूर्ण हो गई है। कारण इसका यह है कि जहां एक तरफ भारत और अमेरिका के बीच में कुछ नज़दीकी माहौल बना है, भारत और चीन के बीच में टकराहट की स्थिति बनी हुई है, बीते दो साल से लगातार ऐसी स्थिति बनी हुई है। और हाल के समय में जब अमेरिका की हाउस ऑफ रिप्रेजेंटेटिव की जो स्पीकर हैं नैन्सी पेलोसी, जब ताइवान की यात्रा की है और उसके बाद जो एक तनाव का माहौल उभर चुका है, ऐसे में ये जो एक्सरसाइज है ये किस तरीके से महत्वपूर्ण हो सकता है इन अंतर्राष्ट्रीय घटनाक्रम के बीच में, इसके बारे में हम थोड़ा विस्तार से समझने की कोशिश करते हैं, है ना। आगे बढ़ते हैं, इसको थोड़ा और देखें तो ये आपके सामने जो मैप दिख रहा है ये है LAC, जिसे कहा क्या कहा जाता है, line of actual control. LAC का मतलब होता है लाइन ऑफ एक्चुअल कंट्रोल और LOC का मतलब क्या होता है, लाइन ऑफ कंट्रोल। जो LOC है वो भारत और पाकिस्तान के बीच में है, ये एक सीमा निर्धारण नहीं है, बल्कि भारत और पाकिस्तान के बीच में जो युद्ध हुए हैं बीते कुछ समय में उसके बाद LOC का निर्धारण किया गया है। बहरहाल जब हम LAC की बात करते हैं, लाइन ऑफ एक्चुअल कंट्रोल की बात करते हैं, जो कि भारत और चीन के बीच में जो सीमा विवाद की स्थिति पनपी है बीते कुछ समय से, इस लिहाज से LAC का जो महत्व है वो यहाँ पर उजागर होता है। तो यहाँ पर तीन सेक्शन के तौर पर आप देख रहे होंगे, वेस्टर्न सेक्शन, सेंट्रल सेक्शन और ईस्टर्न सेक्शन। ये जो तीनों जो रीजन है ना, ये तीनों रीजन LAC यानी लाइन ऑफ एक्चुअल कंट्रोल के अंतर्गत आता है। जो वर्तमान की जो हम बात कर रहे हैं औली में, जो उत्तराखंड के औली में ये अभ्यास होने वाला है भारत और अमेरिका के सेना के बीच में, यह इसी वाले रीजन में सेंट्रल सेक्शन में यह अभ्यास होने वाला है। जो LAC है वो लाइन ऑफ एक्चुअल कंट्रोल से लगभग 100 किलोमीटर दूर ही औली है और वही औली नामक स्थान पर यह अभ्यास होने की बात की जा रही है दोनों देशों की सेनाओं के बीच में। इस लिहाज से यह जो खबर है अपने आप में महत्वपूर्ण हो जाती है, क्योंकि LAC एक रणनीतिक महत्व का जो निर्धारण करता है यहाँ पर, वो अपने आप में यहाँ पर इस लिहाज से सिग्निफिकेंट रोल निभा सकता है, है ना। तो अभी जब हम बात कर रहे हैं इस युद्धाभ्यास के कॉन्टेक्स्ट में, तो फिर यहाँ पर जो मैंने लिखा भी है कि अक्टूबर में यह युद्धाभ्यास होगा, 14 से 31 अक्टूबर के दौरान इसकी बात की जा रही है। पिछले साल भी अमेरिका में यह अभ्यास किया गया था और यह अभ्यास किया गया था वहां पर अलास्का में, है ना। अमेरिका में अलास्का है, ये आपको पता होना चाहिए। तो अलास्का में यह अभ्यास हुआ था लास्ट ईयर 2021 में। भारत और अमेरिका के बीच सैन्य नज़दीकी पहले से भी रही है, ऐसा नहीं है कि भारत और अमेरिका ने कभी भी अभ्यास नहीं किया है। मैंने बताया कि 2021 में भी अभ्यास किया गया था, उसके बाद यह जो है इसी अभ्यास से संबंधित ये अगला संस्करण है। तो भारत और अमेरिका के बीच में 2016 से ही सैन्य के कंटेक्स्ट में, सैन्य साजो सामान के आदान प्रदान के कॉन्टेक्स्ट में, सैन्य साझेदारी के कंटेक्स्ट में आपसी जो सहयोग है वो बढ़ा है। और अमेरिका ने भारत को major major military military partner के तौर पर भी संबोधित किया है, है ना। मेजर मिलिट्री पार्टनर कहने का मतलब ये हुआ कि बड़ा सैन्य सहयोगी, है ना, बड़ा सैन्य सहयोगी। इस रूप में अमेरिका ने भारत को बताया है। तो इससे आप समझ सकते हैं कि अमेरिका के लिए भारत का जो रणनीतिक महत्व है वो किस तरीके से यहाँ पर उभर सकता है। दूसरी बात यह है कि अमेरिका और भारत के बीच में कई समझौते भी किए गए हैं सैन्य सहयोग के कॉन्टेक्स्ट में। ये मैं आपको बताऊं कि एक जो समझौता है वो हुआ था L E M O A ले मोआ, है ना। इसका मतलब होता है logistic logistics exchange memorandum of memorandum of agreement, ठीक है। Logistic exchange memorandum of agreement, इसका मतलब हुआ कि दोनों देशों के बीच में लॉजिस्टिक्स के आदान प्रदान करने के लिए, सैन्य साजो सामान के आदान प्रदान करने के लिए यह समझौता हुआ था 2016 में ही। इसके बाद 2018 में एक और समझौता किया गया था, इसका नाम रखा गया था, इसका नाम था कॉमकासा, जिसे हम कहते हैं communication compatibility and security agreement, है ना। Communication compatibility and security agreement का मतलब हुआ कि संचार में संगतता लाने के लिए और सुरक्षा को महत्व देने के लिए यह समझौता किया गया था, है ना। कम्युनिकेशन का मतलब क्या हुआ? संचार या जो कॉम्पैटिबिलिटी का मतलब क्या हुआ, संगतता, यानी कि हम एक दूसरे के साथ में सैन्य संचार के कंटेक्स्ट में, सैन्य संबंध में जो भी सूचनाओं का आदान प्रदान हो सकता है उस संदर्भ में हम इस समझौते को महत्व देंगे। और इस लिहाज से यह समझौता 2018 में किया गया था और उसके बाद 2020 में 2020 में भी एक समझौता किया गया जिसका नाम था BECA, जिसे कहा जाता है basic basic exchange and cooperation agreement. ठीक है, basic exchange and cooperation agreement. इसके तहत ये समझौता किया गया था कि दोनों देश आपस में जियो स्पेशियल मैप का आदान प्रदान करेंगे और साथ ही जो भी लॉजिस्टिक्स सहयोग हो सकता है उसके संदर्भ में भी हम इसके माध्यम से समझौता करेंगे, एक दूसरे के साथ साझेदारी करेंगे। यहाँ पर मैं आपको बता दूं कि अमेरिका के जो सैटेलाइट्स होते हैं, उपग्रह होते हैं, बहुत ही एग्जैक्ट लोकेशन किसी भी पार्टिकुलर स्थान का निकाल करके दे सकते हैं। तो इस लिहाज से अमेरिकी सहयोग इस मामले में भारत को मिलने की उम्मीद की गई है। तो ये सब कुछ ऐसे सहयोग समझौते हैं जो कि सैन्य सहयोग जो दोनों देशों के बीच में बीते कुछ वर्षों में मजबूत हुआ है उसको ये इंगित करते हैं, उसको ये इंडिकेट करते हैं। तो ये कुछ चीजें हैं जो आपको समझने की जरूरत है कि भारत और अमेरिका के बीच में किस तरीके से हाल के समय में सैन्य सहयोग में बढ़ोतरी देखी गई है और उसी के दौरान जो यह हाल में युद्धाभ्यास की बात की जा रही है वो अपने आप में महत्वपूर्ण हो जाता है। यहाँ पर मैंने एक इमेज यहाँ पर दर्शाया है इंडो पैसिफिक रीजन, यानी कि हिंद प्रशांत क्षेत्र के कॉन्टेक्स्ट में। इसका महत्व यहाँ पर इसलिए हो जाता है क्योंकि भारत जो है हिंद प्रशांत क्षेत्र में एक महत्वपूर्ण भूमिका निभाने की ओर कदम बढ़ा रहा है और यहाँ पर चाइना जो है वो भी इस पार्टिकुलर रीजन में अपनी भूमिका से नजरअंदाज नहीं कर रहा है। इस बीच अमेरिका ने इस पूरे रीजन में अपनी उपस्थिति को दर्शाने की कोशिश की है, विभिन्न स्तरों पर इसने कोशिश की है कि इस पार्टिकुलर रीजन में वह अपनी उपस्थिति को बरकरार रखे और उसे और मजबूत करे। और इस संदर्भ में भारत जो है वो अमेरिका के लिए एक बेहतर सहयोगी देश के तौर पर काम कर सकता है। तो ये सब कुछ ऐसे रणनीतिक पहलू हैं जिसे यहाँ पर समझने की जरूरत है, क्योंकि जाहिर सी बात है कि अंतर्राष्ट्रीय संबंध में जब किन्हीं दो देशों के बीच में टकराहट होती है या फिर उन दोनों देशों के बीच में सहयोग संबंध बनता है तो उसका कुछ न कुछ कारण होता है, कुछ न कुछ उसमें अंतर्निहित ऐसा पक्ष होता है जिसको हमें समझने की जरूरत होती है। तो इस लिहाज से ये सब जो यहाँ पर रणनीतिक पहलू हैं उसे भी हमें समझने की जरूरत है। यहाँ पर मैं आपको बता दूं कि भारत को अपनी युद्ध रणनीति को दर्शाने का यहाँ पर मौका मिलेगा। अभी जो हमने बताया कि उत्तराखंड के औली में जो ये युद्धाभ्यास होने वाला है अक्टूबर में, तो आप समझ सकते हैं कि जो उत्तराखंड अपने आप में एक पर्वतीय राज्य है और जो औली है उसके बारे में मैंने आपको बताया कि लाइन ऑफ एक्चुअल कंट्रोल से महज लगभग 100 किलोमीटर की दूरी पर वह स्थान है। तो वह एक ऊंचाई पर स्थित जो युद्धाभ्यास स्थल है वो अपने आप में यहाँ पर महत्वपूर्ण हो जाता है। कारण इसका ये है कि इतनी ऊंचाई पर भारत और अमेरिका की सेनाएं जब आपस में मिलकर करके युद्धाभ्यास करेंगी तो ये आगे के हिसाब से, फ्यूचर के हिसाब से यह जो युद्धाभ्यास है ये महत्वपूर्ण हो सकता है। देखिए, मैं यहाँ पर एक चीज और आपको क्लियर कर दूं कि 2020 में गलवान वैली में भारत और चीन की सेना के बीच में जब टकराहट हुई थी तो गलवान वैली में जो टकराहट हुई थी वह जो स्थान है वो लगभग 14,000 फीट पर है, है ना। तो वो वैसी स्थिति यदि भविष्य में पनपती है, उभरती है, तो ऐसे में इन स्थितियों से कैसे निपटा जा सके ये भारत की सेना के लिए बहुत अधिक जरूरी हो जाता है। और मैंने आपको बताया कि अलास्का में भी लास्ट ईयर दोनों सेनाओं के बीच में युद्धाभ्यास किया गया था। तो इस लिहाज से अमेरिकी सेना और भारतीय सेना इस पार्टिकुलर रीजन में, औली वाले क्षेत्र में जब युद्धाभ्यास करेंगे, एक दूसरे के साथ सैन्य सहयोग को महत्व देते हुए इस युद्धाभ्यास में हिस्सा लेंगे, पार्टिसिपेट करेंगे, तो उससे एक जो संभावना हो सकती है वो ये संभावना हो सकती है कि दोनों एक दूसरे की रणनीति को अच्छे से समझ सकेंगे और उसके अकॉर्डिंग वो आगे काम भी कर सकेंगे। तो इस लिहाज से भारत को इस युद्ध, अपनी युद्ध रणनीति को यहाँ पर दर्शाने का मौका मिल सकता है और साथ ही अमेरिकी सैन्य प्रौद्योगिकियों से भी वे इंट्रोड्यूस हो सकते हैं, उससे उनका परिचय भी हो सकता है। साथ ही भारत और चीन के बीच में लगातार तनाव की जो स्थिति पनपी है बीते कुछ समय से, जहां 2017 में डोकलाम इशू के लेकर के विवाद की स्थिति बनी, उसके बाद 2020 में गलवान वैली में जो टकराहट की स्थिति बनी, तो वो जो तनाव है वो निरंतर अभी बना ही हुआ है। दोनों देशों के बीच में विभिन्न स्तरों पर बैठकें तो हुई हैं, लेकिन वह जो विवाद है पूरी तरीके से समाप्त नहीं हुआ है। इस बीच इन दोनों देशों के बीच में जो अभ्यास की बात की जा रही है यह जो है रणनीतिक दृष्टिकोण से महत्वपूर्ण हो जाता है। यहाँ मैं आपको बता दूं कि अमेरिकी स्पीकर की ताइवान यात्रा के बाद अमेरिका और चीन के बीच भी तनाव का उभार हुआ है, ये हमने क्लियर किया भी पहले से ही, है ना। तो ये सारी जो स्थितियां हैं वो सभी स्थितियों को हमें ध्यान में रखना होगा। एक चीज और आपको मैं यहाँ पर ध्यान दिलाऊं कि जो लगभग चौदह दिनों का यह अभ्यास है वो इसलिए महत्वपूर्ण हो जाता है कि जहां एक बहुत बड़ी, बहुत ऊंचाई वाले स्थल पर यह युद्धाभ्यास किया जाएगा, वहीं पर three stages of three stages of acclimatization, है ना, इसका भी इस्तेमाल यहाँ पर किया जा रहा है। एक्लाइमेटाइजेशन का मतलब हुआ कि अनुकूलन की स्थिति, अनुकूलन की स्थिति। और ये जो अनुकूलन की स्थिति है कहाँ पर, तो उस ऊंचाई वाले स्थान पर, क्योंकि वहां पर बहुत ही बर्फीला क्षेत्र होता है, बर्फबारी हमेशा होते रहती है, बर्फ से ढका हुआ वह क्षेत्र होता है। ऐसे में वहां पर कैसे वो अपने आप को उस पार, उस पार्टिकुलर पर्यावरण के हिसाब से, उस पार्टिकुलर वातावरण के हिसाब से अनुकूल कर पाएंगे, यह एक बहुत बड़ी चुनौती हो सकती है। तो इस लिहाज से यहाँ पर तीन चरणों में इस अनुकूलन की स्थिति को बनाने की कोशिश की जाती है, जिसमें लगभग 2600 से 3500 मीटर की ऊंचाई पर जो है फर्स्ट स्टेज में अनुकूलन की स्थिति को बनाए रखने की कोशिश की जाती है। उसके बाद 3500 से लेकर के, के 4500 मीटर की ऊंचाई में सेकेंड स्टेज में अनुकूलन की स्थिति बनाए रखने की कोशिश की जाती है और उसके बाद फिर ग्रेटर देन 4500 मीटर की जो ऊंचाई होती है इसमें अनुकूलन की स्थिति बनाए रखने की कोशिश की जाती है। तो ये जो मैंने आपको मीटर में बताया, ये लगभग 8000 फीट से लेकर करके 10,000 फीट, है ना, 10,000 फीट से लेकर करके बारह तेरह हजार फीट, चौदह हजार फीट और उसके बाद लगभग चौदह हजार फीट से लेकर करके ऊपर की जो ऊंचाई होती है उसको आप इस तरीके से समझ सकते हैं। तो वर्तमान में जो इन दोनों देशों के बीच में Auli में जो युद्धाभ्यास होने वाला है, ये मैं आपको स्पष्ट कर दूं कि कितने फीट की ऊंचाई पर, तो लगभग दस हजार फीट की ऊंचाई पर यह अभ्यास या दस हजार फीट से हल्के ऊपर की ऊंचाई पर यह युद्धाभ्यास होने वाला है। अच्छा, हम यहाँ पर थोड़ा सा और ये समझें कि आखिर ये जो military exercise युद्धाभ्यास होने वाला है तो इसका कुछ और भी क्या इंटरनेशनल सिनारियो है, उस पर इसका क्या इम्पैक्ट पड़ सकता है, उसको भी हमें समझने की ज़रूरत है। देखिए, भारत जो है क्वाड में बड़ी भूमिका निभा रहा है। क्वाड का मतलब जो चार देश हैं, भारत, जापान, अमेरिका और ऑस्ट्रेलिया, इन चारों देशों में भारत भी है शामिल, है ना। तो क्वाड में भारत की भूमिका है और ये जो क्वाड है ये हिंद प्रशांत क्षेत्र में, इंडो पैसिफिक के रीजन में जो है बहुत महत्वपूर्ण भूमिका निभा रहा है हाल के समय में। और चीन के अगेंस्ट में यह जो सहयोग है चीन के अगेंस्ट में देखा जाता है। तो ऐसे में भारत और अमेरिका के बीच जो हाल के समय में निरंतर मजबूत संबंध देखा जा रहा है, इससे भी चीन को संभलने की जरूरत है। दूसरा, इस पार्टिकुलर रीजन में ऑकस का भी निर्माण हुआ है बीते साल में। ऑकस में कौन-कौन से देश शामिल हैं, तो ऑस्ट्रेलिया।
यूके यानी कि ब्रिटेन, है ना, यूके यानी ब्रिटेन और America, United States of America, ठीक है। तो ये तीनों देश शामिल हैं ऑकस में। तो ये तीनों भी दक्षिण चीन सागर के कॉन्टेक्स्ट में या फिर कहें हिंद प्रशांत के कॉन्टेक्स्ट में अपनी भूमिका निभा रहे हैं। ऐसे में भारत के लिए यह महत्वपूर्ण हो जाता है कि अमेरिका के साथ और बाकी जो ये सभी देश हैं, ऑस्ट्रेलिया है, जापान है, यूनाइटेड किंगडम है, ब्रिटेन है, इन सभी के साथ किस तरीके से सहयोग को महत्व दे और किस तरीके से अपनी रणनीति को बैलेंस्ड वे में आगे बढ़ाए, क्योंकि यहाँ पर इन देशों के साथ में भारत की भूमिका को ध्यान में रखते हुए चीन भी कुछ न कुछ गतिविधि कर सकता है और इस हिसाब से भारत को सचेत रहने की आवश्यकता है। तो बहरहाल आज की चर्चा में हमने जो बातचीत की कि औली में जो युद्धाभ्यास होने वाला है दोनों देशों के बीच में, उसका किस तरीके से रणनीतिक महत्व हो सकता है और हाल के समय में चीन ने जो गतिविधियां की हैं कि भूटान वाले क्षेत्र में और या फिर कहें कि जो LAC के कुछ रीजन में उसने कुछ निर्माण कार्य किए हैं, ऐसे में चीन की जो प्रवृत्ति है आगे बढ़ने की, उसके विरुद्ध यह जो युद्धाभ्यास है एक माकूल जवाब हो सकता है। साथ ही जो ताइवान में हाल के समय में अमेरिकी गतिविधि हुई है, इसके कंटेक्स्ट में भी इस युद्धाभ्यास का अपने आप में महत्वपूर्ण रोल हो सकता है। तो आज की चर्चा हम यहीं पर समाप्त करते हैं। मिलते हैं किसी और टॉपिक में किसी और महत्वपूर्ण खबर के साथ। तब तक अपना ख्याल रखिए। नमस्कार।